Nagpur में शुक्रवार को जहां दसवीं की एक छात्रा पॉजिटिव आई थी, वहीं शनिवार को भी ग्यारहवीं की एक छात्रा के संक्रमित पाए जाने पर चिंता बढ़ने लगी है। दाभा की एक नामी स्कूल की यह छात्रा है, जिसके कारण पालकों और स्कूल प्रशासन में चिंता का माहौल बढ़ गया है।
वहीं शनिवार की बात की जाए तो Nagpur शहर में एक संक्रमित मिला, जबकि ग्रामीण में कोई भी संक्रमित नहीं मिला। मौत के मामले स्थिर बने हुए हैं। जिले में तीन नमूने जांचे गए। दो महीने बाद रोगी की संख्या एक पर पहुंची। शनिवार नौ संक्रमित स्वस्थ हुए। सक्रिय मरीजों की संख्या घटकर 46 पर जा पहुंची। विद्यार्थियों के संक्रमित आने से स्वास्थ्य विभाग सतर्क हो गया है। प्राप्त जानकारी के अनुसार छात्रा को पिछले सप्ताह सर्दी, खांसी और बुखार का सप्ताह उसमें कोई लक्षण नहीं दिखाई दिए। उनके परिवार को शहर के बाहर जाना था, इस वजह से उन्होंने आरटीपीसीआर कराया, जिसमें छात्रा की रिपोर्ट पॉजिटिव आई। खास बात यह है कि उन्होंने आज स्कूल में परीक्षा दी थी। मनपा के स्वास्थ्य अधिकारी के अनुसार शुक्रवार को जांच कराया था, जबकि शनिवार को रिपोर्ट पॉजिटिव आई। इस वजह से अब संबंधित स्कूल के संपर्क में आए अन्य विद्यार्थियों की जांच कराने के निर्देश स्कूल प्रशासन को दिए गए हैं।